कि लेजिस्टलेशन का एक क्योस्टन लीजिए साथ में हम इसके साथ दो रेगुलेशन बता देंगे 77 और 78 ठीक है दो दो सबको एक एक लाइन में हर एक पाइंट को बता कि जो भी जरूत का होगा पर सेकंड क्लास के लिए वह सिर्फ बात करेंगे अभी जो हम रेगुलेश् चैइट अब पुली और आपको अप्शन यह देंगे पुली के अपको फिल इंदबलेंग बता जिए आप पे 2.5 मिटर 2 मिटर और 3 मिटर सबस्पाहले यह कहां का यह चैजिस्टन है रेगुलेशन शेवंटी एट से कहां से है रेगुलेशन शेवंटीएट से इसको तो कर बताह मात च्रपातर च्रोलिंन में रखना जाद मत पढ़िए का भी मुसमा सब्सक्राइब आ एक बोलता है एक बारे मेरें बूलता है यह भी टिन यह इंगया की वह सही बात सब्सक्राइब क्या हो रहा प्लिट एंगल सब्सक्राइब को एस सब्सक्राइब हो गया इससे ज्यादा नहीं होगा का है नहीं होगा यह तो सब्सक्राइब क्यों नहीं होगा यह तो पहाट टूट जाएगा आपका जो है उसमें घिसाओ ज्यादा होगा क्या ज्यादा होगा गिसा होगा मोर एंगल आप प्लीट रिजल्ट इन वियर यह वर्ड यादा की का वियर इसी को वियर एंट इयर भी बोलते है कोई घिसाओ इंदी भाले घिसाओ ठीक है मोर प्लीट एंगल रिजल्स इन वियर रोप यंड भी आइंड पूली आल सो पूली का भी और वाइंड कोका भी घिसाओ ज्यादा होगा एदि अधिगल प्लेट आप ज्यादा रखते है तो इंगल आप लिट क्या चीज़ है गौन एधि करो करेंट सक्रॉर नां थैं भोल तूसका वर्टीकल प्लेड़ और वाइंडीजन रोप पुली उपर हIP पुलीजस अयसा लोप आया तो यह सीधा खड़ा वर्टीकल प्लेड़ और वाइंडी रोप करे भीड़ premi से वाणता है उसको बोलते हैं कि ओंगल अब ना मूर से भी तो ऑंगल घ। सेया हुआ घ।डर पेसे नहीं कोई अब उसमें और नोह लेकर है को एसा कि आख तुसे लिगर ऊंगा हिंग रहे गले होग पुली and winding rope when the case is at the pit top or pit bottom मतला एक्स्ट्रीम पोजीशन बोलता है अप्रेकुलिशन देखिए कि तुमाँ वर्ड यह इस्तेमाल होता है एक्स्ट्रीमी पोजीशन वह यही बात बोल रहा है एड़ पित पुली का वर्टिकल प्लेन और वनिंग रोप के लिए एंगल बनता है डाट एंगल इस एंगल प्लेट और इन सिंपल वर्ट प्लेट एंगल इंड शुट नाट वी मोर्डेट वनेंड हाट इस चार्चे बार बोल दिया यह तो याद रहना ची ठीक है घिसाओ रोकने के लिए टेप कत्म हो गया एक बात याद रखीगा रखीगा डूसरा सबस्टाम है जिसमें पर रहे हैं ठीक है जिसमें प्लेट चैनल आया है क्या बोलता है कि जितने भी वाइंडिंड ड्रंस है यह पुली है जितने भी शूट्स है उनका डायामेटर जो है वो रोप के डाय टाइम्स होगा कितना होगा हंड्रेट टाइम्स होगा इतना सती है रखने है क्या बोला डाया ओफ डाया ओफ ड्रम और पुली और सिंब्स्टी अज़सर सॉट में लिक रखिए जयां लंबा जया लिकियर रिक्षा रट्र नाल समय जयेगा डाया मतना डायामेटर डाम आंप ड्रम आर पुली आर्स्युद्स वैंडिंग के चीज़ए ड्रम आपुली आर्स्युट्स एल्भी कितना होगा शैलभी 100 ता तडाया ओप वाइंडींग रोप डब्लू रोप कि दिया मतलब वाइंडींग रूप इतना याद रखेगा ठीक है लेकिन ठीक है भाईया क्या वो रहो कि जो वाइंडींग रोप आपने इस्तेमाल किया उसका जो डाया है उससे हम अंडेट का मल्टिप्लाइब कर दीजेग और जो फिगर आएगा वो फिगर होगा आपका वाइंडींग ड्रम का वाइंडींग पुली का या कोई सिव इस्तेमाल हो रहा है इन कनेक्शन विद्ध यूज आप क्वाइंडिंग इंस्टोलेशन यह बुलगा लेकिन बट वाई मुझे पूछा था पर्सक्लास के औरल म एक का शिवडियल राची के डिटी थे हम नाम नहीं जानते बहुत ओल्ड परसंस थे उननों पूछा लगा है ऐसा बोले थे का है हम यह जब पूछा यह तो यह बता जिए यह बताई तो बता है का है ऐसा बोला वह सार तू मिनिमाइज दबेंडिंग इस्ट्रेस इन दवा वाइंडिंग रोप ठीक है क्या बोल दी आपने जैसे बोला का है तो मुल दिया सार टू प्रुवेंट तो बेंडिंग इस्ट्रेस इस इन दवाइंडिंग रोप जो वाइंडिंग रोप आप इस्तेमाल कर रहे है घर में प्रेटिकल करके देखीगा एक छोटा सा घरनी ल फैसे कुछ चैसी को डाल के देखींगा तो किसमें ज्यादा रूप मूड रहा है जिसमें ज्यादा रूप मुणे ज्यादा बैंडिंग स्ट्रेस होगा सीधा सब्सक्राइब+. पुली में ज्यादा भैंड होगा आपका रोप तो उसमें बेंडिंग रखी गारक依ा अजि हो जाएगा तो शिर्व रेगुलेशन नहीं समझा रहे है उसके पीछे का चीज भी समझा रहे है उसको भी सुनते रहे समझते चलिए कि कहें यह नियम दिया है रेगुलेशन में टू मिनिमाइज बेंडिंग इस्ट्रेस इन वांडिंग रोग ठीक है दो यह तक लिए रोग है चलो तारी चलते हैं अब इसको भी नहीं लें इते सकते डामेटर वांडिंग रोग देजिए ट्वंटिवाइए में और डाया प्रेट पूली पूछ रहा है आपका किता दिया है 25 mm दिख्रा बाभू वांसे इंटू किता कर देंगे हम हंड्रेट टाइम्स मोला मदला इंटू थांडेट के दिखिता कर तो ट्वंटिवाइए में मदल पच्छी सो इमें आगे अग इसको काय में मदल लें यह मीटर में तो मिटर मदल देते ट्वंटिवाइड को डिव एक मीटर में 1000 एक हजार में एक हजार से डिवाइड किया तो हमको क्लास 3 में सर बताय थे कि यह लास्ट डिजिट गिली जे तीन उसके बाद लगा दीज़े डेसिमल एक दो और तीन मत्तू पॉइंट पाइंट जिरो जिरो मीटर हो गया मत्तू पाइंट पाइंट ढूंगा था और फोर्द से बात इаты इसमें यार रखना कि अपमंट लगा रहे हैं rip लगा रहे हैं Tao उसका गरूल होुगा लूम समस्ते हैं गिरनी देखें हैं पुली देखें कभी खाचा रहता खाचा जिसमें से रोब घुमता है वह गुरूब और उसके बाद देखें का फ्लेंजेस लगे रहते हैं तो गुरूब जो है पुली और स्यूव सेल्विट शुटेक टूदा डाया अब दर रोब वांडिंग रूप प् यह ने कि रोप फिजल के नीचे गिर जाए तो कहां जाएगा पता नहीं फिर तो स्लिपिंग को रोपने के लिए प्रोविज्ट दिया है और एक क्या प्रोविज्ट दिया है कि जब आपका पुली मोसन कर रहा है तो वह वर्टिकल प्लेन में ही घूमना चाहिए ठीक है प चाहिए यही चार बात इस रेगुलेसिंग में आपको याद रखना है इसी के ऊपर आगे पीछे कोई आपको अबजट्व आएगा एक और रेगुलेशन ता रेगुलेशन 77 शीजबार आपको रेगुलेशन 77 से पास्ट लाइसर से से किंड्स में एक क्योश्ट नाएगा और किसको किसको देंगे और ऐसा कोई इस्तेमाल करना है जो लोरिंग परसंस के लिए इस्तेमाल हो रहा है है तो साथ दिन पहलेरेजन्ट या मैंजर साथ दिन पहलेजिन रेजिनल इंस्पेक्टर माइस और किसी को निवाया चीप इंस्पेक्टर माइस को साथ दिन पहले नोटिस देगा आपको लिग देगा और बलेंग देगा दो जड़ा क्या कड्ल्ड देगा और कैसे लिक्क यागएगा वेन इस इंटेंडेट तो ब्रीग इंटो यूज अनी न्यू वर्णिंग इस्ट लिसंस ओनर एजन्ट और मेनेजर सेल ग्यू नोटीज ब्लैंक देज किता दिन पहले बोला साथ दिन पहले 60 6060 6060 देज नया वर्णिंग इस्ट लेशंस को चालू करना है फार्द पर पर जो पर दिन पहले नोटीस देगा वर्णिंट टार मेनेजर किता दिन पहला 6060 6060 देज पहले देगा न्यू वांडिंग इस्ट लेशंस को ठीक है तो यह दो रेगलेशन कंप्लीट होए बाकिवांडिंग के दो तीन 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 रेगलेशन को मिला के दो चारव वीडिंग वीड वीडियों दो तीन दिन में आज रात में चलू किया है और हमको आज रात में समय मिलता है तो हम और बता है ठीक है